हम रसों से संबंधित सारे एमसीक्यूज पढ़ चुके हैं। हम रसों के तमाम उदाहरण देख सक चुके हैं। हास्य रस, करुण रस, एमसीक्यू, ओएमआर बेस्ड बहुविकल्पी प्रश्न कर चुके हैं। अब करते हैं हम छंदों से संबंधित सारे प्रश्नों को, और आराम से आप एक-एक को बड़े ध्यान से समझिएगा। मैं इसके तमाम उदाहरण भी बताऊंगा, मात्राएं कैसे निकलनी है वो भी बताऊंगा, आराम से समझिए। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, वर्ण परीक्षाएं सर पर हैं और आप क्या कर रहे हैं, आराम मत फरमाइएगा, क्योंकि यहां मिलेगा आपको हिंदी से संस्कृत से रिलेटेड हर डाउट का समाधान, सॉल्यूशन। वर्ण, गति, विराम, मात्रा एवं तुक आदि के नियमों से आबद्ध रचना को क्या कहा जाता है? रस, छंद, अलंकार, ये, ये सभी कहा जाता है। तो सिंपल सी बात है, छंद कहा जाता है। जो रचना वर्ण, गति, विराम, मात्रा और तुक आदि से, आदि के नियमों से बंध, बंधी हो, आबद्ध हो, उसे क्या कहते हैं? छंद कहते हैं। छंद में प्रायः चार पंक्तियां होती हैं। प्रत्येक पंक्ति को क्या कहा जाता है? छंद का चरण कहा जाता है, मुख कहा जाता है, कर्ण कहा जाता है, वर्ण कहा जाता है, गण कहा जाता है। तो प्रत्येक पंक्ति को क्या कहा जाता है? ऑप्शन फर्स्ट सही होगा, चरण कहा जाता है। छंद के चरण को ही क्या कहा जाता है? वर्ण, यति, गति और पाद। चरण को पाद भी कहते हैं, ठीक है। <coughs> चौथा प्रश्न देखिएगा, छंद के प्रत्येक चरण में उच्चारण करते समय मध्य या अंत में जो विराम होता है उसे क्या कहते हैं? तो मध्य या अंत में जो विराम होता है उसे मात्रा कहते हैं, नहीं। गण कहते हैं, नहीं। यति कहते हैं, हां बिल्कुल, और गति नहीं। यति कहते हैं, यति मीन्स होता है विराम, ठीक है, याद रखिएगा। जिस छंद के प्रत्येक चरण में एक समान मात्राएं होती हैं उस छंद को क्या कहा जाता है? तो जिस छंद के प्रत्येक चरण में एक समान मात्राएं होती हैं उस छंद को सम सममात्रिक छंद कहा जाता है। सोरठा क्या है? सममात्रिक छंद, विषम मात्रिक छंद, अर्धसममात्रिक छंद या इनमें से कोई नहीं। तो सोरठा अर्धसममात्रिक छंद है। आधे चरणों में समान और आधे चरणों में असमान मात्राएं होती हैं, इसलिए अर्धसममात्रिक छंद सोरठा और दोहा दोनों हैं। दोहा छंद के विपरीत छंद कौन सा होता है? सोरठा होता है, चौपाई होती है, रोला होता है या फिर कुंडलिया होता है। शेयर करो यार, सब लोग शेयर कर दो भैया, जोड़ लो अपने प्या, प्यारे इष्ट मित्रों को। कक्षा 11 में भी हम साथ नहीं छोड़ेंगे आपका, 12 में भी नहीं छोड़ेंगे, तो आप हमारा साथ अभी नहीं छोड़िए, सबको जोड़ते रहिए, फिर 11 पढ़िए, फिर 12 पढ़िए, हाँ फिर आप नमस्ते कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अभी जो है आपको कहीं नहीं जाना है। दोहा छंद के विपरीत छंद होता है सोरठा। सोरठा के किस चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं? तो सोरठा के दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। क्या?
ठीक है, दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। अगला देखिए कि बंदहूं अवध भुआल, सत्य प्रेम जेहि राम पद, बिछुरत दीन दयाल, प्रिय तनु तृण इव परिहर्यो, परिहर्यो है, ठीक है, परिहर्यो। तो यहां पर क्या है, यहां इस छंद में कौन, इसमें पद में कौन सा छंद है? बरवे है, दोहा है, सोरठा है, चौपाई है। तो यहां पर सोरठा है। पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है, डाउनलोड करिएगा, साथ में तीनों रस छंद अलंकार की मिल जाएंगी आपको, ठीक है। सोरठा है तो यहां देखिए दूसरा और चौथा चरण यह है, इसमें तेरह तेरह मात्राएं हैं। <clears throat> सुनत सुमंगल बैन, मन प्रमोद तन पुलक भर, सरद सरोरुह नैन, तुलसी भरे स्नेह जल। ये क्या है? इस छंद, ये इसमें कौन सा छंद है? दोहा नहीं है, सोरोला नहीं है, बरवे नहीं है, सोरठा इसमें भी है, ठीक है। नील सरोरुह श्याम सरुण अरुज बारिज नयन, नील सरोरुह श्याम तरुण अरुण बारिज नयन, करऊ सो मम उर्धाम सदा क्षीर सागर शयन। इसमें क्या है? इस छंद, इसमें कौन सा छंद है? चौपाई नहीं है, सवैया नहीं है, बरवे नहीं है, क्या है? सोरठा है। कौन सा है? सोरठा है। अपनो तन स्वर्ण मेलि तपो मैं अग्नि में, कीन्हो उत्तम वर्ण तेई विश्वामित्र ये। तो इसमें भी क्या है? इस पद्य में भी सोरठा छंद है। बंदौ गुरु पद कंज, कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोह तम पुंज, जासु बचन रवि करुणिकर। ठीक है, इसमें कौन सा छंद है? इसमें चौपाई नहीं है, दोहा नहीं है, तो कौन सा है? सोरठा है। सोरठा छंद की प्रत्येक पंक्ति में कुल मात्राएं कितनी होती हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 24 24 मात्राएं होती हैं। 13 और 11 मिला के कितना होता है? 24 होता है। सुनी के वट के बैन, प्रेम लपेटे अटपटे, प्रेम लपेटे अटपटे, सुनी के वट के बैन, और सुनी के वट के बैन, प्रेम लपेटे अटपटे, बिहसे करुणा ऐन, चिरो जान की लखंतन।
और उपरोक्त पद में कौन सा छंद है? तो वही छाया हुआ छंद सोरठा इसमें है और इसी को हम दोहा बना के पढ़ सकते हैं उल्टा। सोरठा की प्रथम पंक्ति में कुल कितनी मात्राएं होती हैं? सोरठा की प्रथम पंक्ति में कुल, सोरठा की प्रथम पंक्ति, प्रथम और तृतीय, द्वितीय और चतुर्थ, ठीक है, तो ग्यारह ग्यारह होती हैं ये, तेरह तेरह ये होती, तो ग्यारह मात्राएं होती हैं, ठीक है। रोला किस तरह का छंद है? रोला किस तरह का छंद है? तो रोला जो है वो सममात्रिक छंद है, चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं। किस छंद के प्रत्येक चरण में, किस छंद के प्रत्येक में है? दोहा में, सोरठा में, रोला में, चौपाई में। अच्छा, किस छंद के प्रत्येक चरण में समान मात्राएं हैं, ये शब्द रह गया, समान मात्राएं हैं तो रोला में है, प्रत्येक चरण में समान मात्राएं हैं, चौपाई में, रोला में, ठीक है, इसमें भी हैं, ठीक है, दोनों में नहीं है। मतलब यहां पर थोड़ा सा प्रश्न ही अटपटा, इसको आप छोड़ दीजिए। बाकी दोहा और सोरठा में असमान मात्राएं होती हैं, दोनों अर्धसम मात्रिक छंद हैं और ये दोनों सममात्रिक छंद हैं, सब में समान मात्राएं होती हैं। रोला में यति होती है ग्यारह मात्राओं पर, मात्रा तेरह मात्राओं पर, ग्यारह तेरह मात्राओं पर, सात ग्यारह पर, नहीं तो ग्यारह तेरह मात्राओं पर यति होती है रोला में। बीसवां प्रश्न, उज्ज्वल जलधार हार हीरक सी सोहत, और बिच बिच छहरत बूंद मीन मुक्ता मन मोहत। तो इसमें कौन सा छंद का ये उदाहरण है? तो ये रोला है, ठीक है। किस छंद की प्रथम पंक्ति यानी पहला चरण मात्रा की दृष्टि से किस छंद की प्रथम पंक्ति पहला चरण दूसरा चरण के समान होगी? यानी किस छंद की प्रथम पंक्ति यानी पहला चरण मात्रा की दृष्टि से किस छंद की प्रथम पंक्ति पहला और दूसरा चरण के समान होगी? तो भैया देखो, चौपाई, कुंडलिया, सोरठा, दोहा। इस प्रश्न को भी हम हटा देते हैं, कारण यह है हमें पता बहुत कुछ है, नहीं बताएंगे ये, सॉरी यार, नहीं इसको पता की नहीं, मतलब आधा क्वेश्चन ये यहां से गायब हो रहा है, तो प्रश्न का जो मतलब है वो निकल के साफ नहीं आ रहा है, ना तो ऑप्शन ही क्लियर हो रहे हैं, इसलिए इस प्रश्न को हटा दीजिए, ऐसे प्रश्न आते भी नहीं है। रोला छंद का लक्षण क्या है? प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं, ठीक है, दो दो चरणों में तुक होना आवश्यक है, ठीक है, छंद के अंत में दो गुरु या दो लघु वर्ण होंगे, ठीक है, ये सभी ठीक है।
जीती जाती हुई जिन्होंने भारत बाजी। समझो यार, बहुत पुराना छंद है। जीती जाती हुई जिन्होंने भारत बाजी, निज बल से बल मेट विधर्मी मुगल कुराजी, और जिनके आगे ठहर सके जंगी न जहाजी, हैं ये वही प्रसिद्ध छत्रपति भूप शिवाजी। उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा छंद है? उपरोक्त पंक्तियों में रोला छंद है। ठीक है, प्रत्येक चरण में 11-13 पर यति होती है, 11-13 पर यति रोला में होती है। ठीक है, तो ये हो गया रोला छंद के उदाहरण आपको बता दिए गए, है ना। तमाम ये चीजें आप क्लियर कर चुके हैं। अब आगे हम पढ़ेंगे अलंकार। तो रस आपने पढ़ लिए, छंद पढ़ लिए, और अब हम पढ़ेंगे अलंकार, ताकि आपका कुछ भी न छूटे। एक भी प्रश्न छूटा पैंसठ परसेंट, पैंसठ प्लस नंबर का संकल्प हमारा टूटा। शेयर कर दो बहुत जोरों से, डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक से PDF Download कर लो रस छंद अलंकार तीनों की।